नमश्कार दोस्तों स्वागत है आपका दे इंडियनेस में और मैं हूँ आपके साथ पारोल यादव आज हम अपनी बड़सो पुराने कुद्रती धरोहर गवाकर तॉक्सिक याने की जहरीला जीवन जीने पर मजबूर हो चुके हैं आज हम सभी के घरों में एसी फ्रीट स्कूलर ये सारी सुविधाय मौजूद हैं लेकिन इन सबको पाने के लिए हमने अपने घर के आगन में लगे पीपल और नीम के पेड़, खेत, खलिहान और जंगल कवा दिये हैं और ये सबका ही नतीजा है कि आज हम सभी लोग इनवायर्मेंट पलूशन और ग्लोबल वामिंग जैसी भयानक मुसीबतों से खिर चुके हैं जहां दिन बर की भाग दोड में हमारे पास एक गंबले में पानी डालने तक का समय नहीं होता वहीं हमारे ही देश में ऐसे भी लोग मौजूद हैं जो चुपचा प्रकरती को बचाने में जुटे हुए हैं और आज 5 जून याने की वर्ल्ड इनवायर्मेंट डे के खास मौके पर हम आपको एक ऐसी ही डाउन टोर्थ महिला से मिलाने जा रहे हैं जिन्होंने हमारी आने वाली पेड़ी के लिए पेड़ों का खजाना गाड़ दिया है भारत की केरेला में स्थित अलापुजा जिले की रहने वाली 85 साल की देव की अम्मा ने 40 साल पहले अपने घर के पीछे एक पेड़ लगाया था अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें बड़ी बात क्या है लेकिन बड़ी बात तो ये है कि देव की अम्मा तब से अकेले पेड़ लगा रही है और आज उन्होंने एक पेड़ से शुरू हुए इस सफर को घने जंगल के रूप में खड़ा कर दिया है देव की अम्मा को बच्पन से ही खेती का बड़ा शौक रहा है देव की अम्मा की शादी भी एक ऐसे परिवार में हुई जहां सब खेती बाड़ी का काम करते हैं इस परिवार में चलती आ रही एक प्रथा के अनुसार घर की औरतें सिर्फ खेती का ही काम करती हैं और परिवार के पुरुष कॉर्परेट नौकरियां करते हैं शादी के बाद देव की अम्मा अपनी सास के साथ मिलकर धान की खेती करने लगी लेकिन साल 1980 में हुई एक दुर्गटना के दौरान उनके पैर में बुरी तरहां चोट लग गए जिसके चलते डॉक्टर ने उन्हें चलने फिर्णे से भी मना कर दिया बुरी सास के साथ रहती देव की अब खेती बाड़ी करने से भी लाचार हो चुकी थी इसके बावजू देव की अम्मा का खेती के प्रति लगाओ कभी कम नहीं हुआ देव की ने एक्सिडेंट के तीन साल बाद अपने घर के पीछे एक पेड लगाया जिससे उन्हें बहुत खुशी मिली इसके बाद तो देव की अम्मा ने धड़ाधड एक के बाद एक पेड लगाना शुरू कर दिया और देखते ही देखते अलापुजा गाओं की पांच एकर जमीन पर महल की तरह एक हरा भरा जंगल खड़ा हो गया आपको बता दे कि देव की अम्मा को पेड लगाने की प्रेड़ना उनके जीवन साथी गोपाल कृष्णि पिल्लाई से मिली जो कि इंगलिश के टीचर थे और प्रियावरन की रक्षा के लिए खुद भी देव की अम्मा के साथ पेड लगाया करते थे जब भी देवकी के पती घर आते तो वो कोई ना कोई पेड का भी जरूर लाया करते थे पती के गुज़र जाने के बाद भी देवकी ने अकेले पेड़ लगाना जारी रखा इतना ही नहीं पैरों से लाचार होने के बावजूद देवकी ने इन पेड़ों की परवरिश में कभी कोई कसर नहीं छोड़ी पेडों को मा जैसा प्यार देने वाली देवकी के सफर में उनकी चार पीडियों ने भी अपना पूरा योगदान दिया उनके बच्चे और रिष्टदार उन्हें तौफे के रूप में पौदे दिया करते हैं यहां तक की अब पेड़ लगाने का ये सिलसिला रिवास बन गया और परिवार के सारे सदस्यत इसे त्युहार के रूप में मनाने लगे आलम तो यह है कि जब भी स्कूल में छुटिया होती हैं अम्मा के पोते पोतिया उनके पास चाहते हैं और एक त्योहार की तरह उनके साथ पेड़ लगाते हैं आपको यह जानकर खुशी होगी कि अम्मा अपने आर्टिफिशल जंगल में अभी तक हजार से ज्यादा प्रकार के पेड़, फल, फूल और सबजिया लगा चुकी है इतना ही नहीं उनके जंगल में विदेशी जड़ी बूटिया भी पाई जाती हैं जहां शहर की भीड में जानवर और पक्षी, जहरीली हवा में सास लेने को मजबूर है वहीं देव की अम्मा के बसाए आर्टिफिशल फॉरेस्ट में मोर, बंदर, गाय, भैस जैसे हजारों जानवरों के साथ विदेशी पक्षी जैसे की अमूर, फालकन, ब्लू एथ रोट, ब्लैक विंक्स, लिल्ट और पन्ना कबूतर भी देखने को मिलते हैं आपको बता देगी पेड़ों को बर्चों की तरहां पालने वाली देव की अम्मा इन जंगलों की हरियाली और उपजौव शक्ती बनाए रखने के लिए सिरु प्रकर्तिक खात का ही इस्तमाल करती हैं साथ ही सभी पेड़ों को पानी देने के लिए अम्मा वर्षा जल को भी सनरक्षित करती हैं देव की अम्मा के प्रियावरंट के प्रती समरपण को देखते हुए साल 2019 में भारत के रास्टपती रामनात कोविंद ने उन्हें नारी शक्ती पुरुषकार से सम्मानित किया ये सम्मान मिलने से पहले भी देव की को बहुत सारे पुरुषकार मिल चुके हैं देव की अम्मा ने इंदिरा प्रियदर्शनी व्रिक्ष मित्र पुरुषकार के साथ अन्य राजे सरकारों से भी कई पुरुषकार जीते हैं जिनमें वनामित्र पुरुषकार और हरीता व्यास पुरुषकार शामिल हैं देव की अम्मा की अतुल्य योगदान से प्रेडित होकर उनकी पोती वर्दमान में बोटनी की पढ़ाई कर रही हैं ताकि वो उनी के कदमों पर चलते हुए इस चंगल को आगे और फैला सकें तो दोस्तो आपका हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बताना बिल्कुल ना भूले नमस्का